Hello Sagittarius, hello Libras, ये ऑन रिक्वेस्ट वीडियो है तो जल्दी से देख लेते हैं कि सेजिटेरियस की लव एनर्जी लीब्रा के लिए क्या रहेगी, लीब्रा की लव एनर्जी सेजिटेरियस के लिए क्या रहेगी और फ्यूचर में यहाँ इस कनेक्शन का क्या बनेगा। और आप स्विच कर सकते हैं role according to your situation. चलिए पहले मैं काफ़ी ज़्यादा कार्ड निकल निकल के आए हैं तो मैंने सारे कार्ड्स ले लिए आपके लिए। चलिए देख लेते हैं सबसे पहले सेजिटेरियस की एनर्जी लीब्रा वालों के लिए। तो यहाँ बहुत ज़्यादा कार्ड निकल के आए हैं फ्रेंड्स, एज you see. वैसे तो मैं तीन ही लेती हूँ। तो यहाँ सेवन ऑफ कप्स आया है, पेज ऑफ वैंड्स आया है, सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स आया है, सिक्स ऑफ कप्स आया है, एम्प्रेस कार्ड आया है, थ्री ऑफ वॉन्ड्स आया है and the king of cups आया है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये एक सोलफुल सा कनेक्शन है। यहाँ पे सेजिटेरियस को ये लगता है कि ये एक सोलफुल कनेक्शन है, ठीक है। कुछ पास्ट मेमोरीज हैं जिसे टाइम टू टाइम जो है सेजिटेरियस वाले जो है याद करते रहते हैं अपने पार्टनर को और दूर से जो है स्टॉक भी करते हैं आपका ऑनलाइन सोशल मीडिया, आपकी पिक्स, डीपीज, व्हाटएवर, दूर से आपको स्टॉक करते हैं, लेकिन उनके माइंड को क्लैरिटी नहीं है। यहाँ जो सेजिटेरियस की एनर्जी मुझे लग रही है, इस इंसान की आप स्विच कर सकते हैं रोल। इस इंसान की जो एनर्जी है पुरानी यादों को याद करता रहता है, लेकिन माइंड में स्थिरता नहीं है, मन कहीं शांत नहीं होता इस इंसान का, क्योंकि जब ये जब भी आपके बारे में सोचने बैठ जाता है दूर से आपको देखता रहता है छुप के, ठीक है, आपके सामने नहीं आता, अपने इमोशंस को कंट्रोल करता है, बताता नहीं है खुल के, एक्सप्रेसिव नहीं है अपने लव को लेकर, अभी तक वेट कर रहा है, इंतज़ार कर रहा है किसी बात का और एक पीसफुल रेजोल्यूशन तो चाहता है। जो भी डिस्टर्बेंस आपके कनेक्शन में चल रही है तो आपके साथ जो है एक पीसफुल रेजोल्यूशन चाहता है कि यहाँ सब कुछ ठीक हो जाए, ऐसी इसकी मंशा है। एम्प्रेस आपको एम्प्रेस की तरह देखता है कि आप उनके लिए जो है बिल्कुल एम्प्रेस की तरह हैं, मतलब आपको बहुत हाई रिगार्ड में आपका पार्टनर देखता है, आप उनके लिए जैसे हैं परफेक्ट हैं। ये सब इस इंसान की सोच है, ठीक है, इस इंसान की एनर्जी है अपने लीब्रा के लिए। चलिए लीब्रा वालों के भी काफ़ी कार्ड्स आए थे, उनकी एनर्जी देख ली जाए जल्दी से। यहाँ हमारे पास सेवन ऑफ पेंटिकल आया है, फाइव ऑफ स्वोर्ड्स आया है, टू ऑफ स्वोर्ड्स आया है, नाइन ऑफ स्वोर्ड्स आया है, बहुत ज़्यादा स्वोर्ड्स निकल के आई हैं, थ्री ऑफ स्वोर्ड्स आया है, अगेन स्वोर्ड्स आ गया है। यहाँ पे हमारे पास सिक्स ऑफ वॉन्ड्स आया है, हेरोफेंट आया है और पेज ऑफ पेंटिकल आया है। अब इस इंसान की एनर्जी की बात कर ली जाए तो ये इंसान जो है काफ़ी पेन और दुख देखा है इस इंसान ने इस कनेक्शन में, ठीक है, बहुत ज़्यादा पेन से गुजरा है, maybe because of third party situation, right. लेकिन इस इंसान ने काफ़ी सबसे ज़्यादा डिप्रेसिव और लो एनर्जी इस इंसान की लग रही है, जबकि इस इंसान की एनर्जी इतनी लो नहीं लग रही है।
तो यहाँ पे जो इस इंसान की एनर्जी है वो वेट कॉन्टिन्यूसली वेट करता जा रहा है लूज लूज सिचुएशन ये इंसान जो है होप खोता जा रहा है दिन पर दिन इस कनेक्शन के बारे में कि यहाँ पे कुछ अच्छा हो सकता है। टू ऑफ़ स्वोर्ड्स कंफ्यूज रहता है, कभी सोचते हैं नहीं यहाँ कुछ बिल्डअप हो जाएगा, प्यार करता हूँ, कभी उसको पेन होती है तो वो कहते हैं नहीं यार छोड़ो, ये मतलब कोई फ़ायदा ही नहीं अब, और दुखी हो जाता है, बहुत ज़्यादा सो नहीं पाता, बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी रहती है, डिप्रेशन रहता है, बहुत ज़्यादा अपने इमोशंस के द्वारा दुखी होता है ये वाला इंसान, क्योंकि ये जो इंसान था वो शादी करना चाहता है Sagittarius के साथ और एक विक्ट्री चाहता है, और यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल जो है ऑफर भी करना चाहता है, लेकिन जो ये ऑफर कर रहा है वो इनफ नहीं है Sagittarius वालों के लिए, राइट। तो ये तो एनर्जी है दूसरे इंसान की। ये ये इंसान काफ़ी रोता है, दुखी है, डिप्रेशन में है, इसे कुछ पता समझ नहीं आ रही कि यहाँ आगे कुछ क्या बनेगा, सिंपली वेट कर रहा है, पेन को फील कर रहा है, स्टार्ट तो करना चाहता है लेकिन नहीं पता क्या करे, तो एक सिंपल मैसेज करना चाहता है। और क्योंकि इस इंसान की जो डिज़ायर है इस कनेक्शन के बारे में वो ये है कि ये शादी करना चाहता है, स्ट्रांगली विक्ट्री चाहता है अपने पार्टनर के साथ। जबकि जो ये इंसान है ये भी पीसफुल रेजोल्यूशन तो चाहता है, दोनों ही वेट कर रहे हैं। सी ये भी वेटिंग की एनर्जी है, ये भी वेटिंग की एनर्जी है, लेकिन ये इंसान इतनी पेन में नहीं है, ये इंसान ज़्यादा पेन और एंग्जाइटी से गुजर रहा है, ये इंसान अभी इतना ज़्यादा पेन तो नहीं है, संभाल सकता है फिर भी खुद को, ये इस इंसान की एनर्जी है, राइट। और यहाँ देखते हैं फ्यूचर में कुछ बन सकता है आप लोगों का या नहीं। तो यहाँ हमारे पास आया है seven of wands, queen of wands, and then we have the world card and the emperor card. तो यहाँ डेफिनेटली रिस्ट्रिक्टिव एनर्जी है, एक इंसान जो है टोटली डिफेंसिव है, वॉल्स खड़ी कर ली हैं आप दोनों में से एक इंसान ने, और फ्यूचर में भी शायद वो वॉल्स जो है देखने को मिलेंगी। लेकिन बात ये है कि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए अच्छे मैच हैं, क्योंकि एक तो एम्परर की फॉर्म में है, एक क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की फॉर्म में है। एम्परर मुझे लग रहा है इस इंसान की एनर्जी है, काफ़ी हाई वाइब्रेशन में है, कॉन्फिडेंट है, और दूसरा इंसान जो है वो थोड़ा अपना इंट्यूशन से ट्यून इन करने की कोशिश कर रहा है इस कनेक्शन को लेकर। लेकिन यहाँ पे एक चैप्टर ऑलरेडी एंड हो चुका है, कुछ डिस्टेंस दिखा रहा है। देखिए आप इन दोनों में भी जो ये वर्ल्ड कार्ड है वो डिस्टेंस शो करता है। आप दोनों के रिलेशन में, आप दोनों के बीच में जो है एक डिफेंसिव सी एनर्जी है। एक इंसान जो है अपनी वॉल्स, दीवारें जो हैं खड़ी कर ली हैं इस कनेक्शन में, और ये वर्ल्ड कार्ड तो दिखाता है डिस्टेंस। तो आप दोनों के बीच में फ्यूचर भी डिस्टेंस, अभी करंट फ्यूचर जो आपका आने वाला है उसमें भी डिस्टेंस ही देखने को मुझे यहाँ मिल रहा है। और एक चैप्टर जो आप दोनों के बीच में है, अध्याय खत्म हो चुका है, कुछ नया शुरू हो सकता है, बट मुझे फिर भी यहाँ इन फ्यूचर भी डिस्टेंस देखने को मिल रहा है, एक इंसान की डिफेंसिव एनर्जी देखने को मिल रही है। लेकिन आप लोग ये मैनिफेस्ट कर सकते हैं क्योंकि bottom of the deck magician card आया है, ऑब्स्टेकल तो है इस कनेक्शन में, लेकिन मैनिफेस्टेशन की जा सकती है इस कनेक्शन में, ठीक है। ये थी आपकी छोटी सी रीडिंग, कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Okay friends, bye bye.